नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं इस मेडिसिन को जिसका नाम है मैक्सिरिच डेली मल्टीविटामिन कैप्सूल। तो आज की इस वीडियो को आप सभी लोग लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, मैक्सिरिच डेली मल्टीविटामिन कैप्सूल बिना डॉक्टर के पर्चे द्वारा मिलने वाली एक एलोपैथिक मेडिसिन है। मैक्सिरिच डेली मल्टीविटामिन कैप्सूल के जो मुख्य घटक हैं वो है मल्टीविटामिन, खनिज पदार्थ। मैक्सिरिच डेली मल्टीविटामिन कैप्सूल की उचित खुराक मरीज की उम्र, उनके जेंडर, उनके पिछले हेल्थ इश्यूज़ पे डिपेंडेंट होते हैं, यानी कि पिछले स्वास्थ्य संबंधी उनका कैसा रहा है इस पर ये डिपेंडेंट होते हैं। तो हमेशा ये डॉक्टर से कंसल्ट कर ले कि ये मेडिसिन आपको लेना चाहिए या नहीं। कभी भी खुद के मर्ज़ी से आप कोई सी भी दवा ना लें। इसके मैं आप लोगों को बता दूं इसके उपयोग और करने का तरीका, साथ ही हम इस वीडियो में जानेंगे इसके Side Effects भी। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ मैक्सिरिच मेडिसिन के इसके मुख्य लाभ। तो देखिए, अगर आपको पोषण की कमी है, विटामिन बी की कमी है, साथ ही आपको कमज़ोरी है, प्रोटीन की कमी है, कुपोषण है, तब जो है डॉक्टर आपको ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं और आप इस मेडिसिन को यूज़ करते हैं। अब मैं आप लोगों को इसके डोजेस के बारे में बता देती हूँ। तो ये अधिकतर मामलों में दी जाने वाली दवा है कि इसका खुराक कैसा होगा हर रोगी और उनका मामला डिफरेंट हो सकता है, ठीक है। इसीलिए रोग दवाई देने के तरीके, रोगी की आयु, रोगी का पिछला चिकित्सा इतिहास और अन्य कारकों पर आधार होता है। तो अगर आप एक दवाई खा रहे हैं, एक कैप्सूल खा रहे हैं, तो मे बी दूसरा जो पेशेंट है वो भी दो मेडिसिन ले रहा है, तो उनका पिछला इतिहास से जोड़ करके उनको डॉक्टर ने बताया है, तभी वो मेडिसिन खा रहे हैं, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आपको किस तरीके से दवा को लेना होता है। तो दवा की जो अवधि है इसकी एटलीस्ट तीन महीने तक आपको खाने होते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं कि इसके आपको Side Effects के बारे में, तो देखिए इसका जो Side Effects है बिल्कुल ना के बराबर ही होता है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि क्या कोई मल्टीविटामिन ये जो है गर्भवती महिला के लिए ठीक है। तो देखिए, प्रेग्नेंट महिला ये मेडिसिन को बिना किसी घबराहट के खा सकती हैं, हाँ, लेकिन वो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करे तो। बिना डॉक्टर के कंसल्ट के आपको कोई सी भी मेडिसिन नहीं लेनी है। साथ ही स्तनपान कराने वाली महिलाएं या जिन महिला को पीरियड्स हो रहा है वो भी इस मेडिसिन को यूज़ कर सकती हैं बिना किसी हिचकिचाहट के, लेकिन अगर आप डॉक्टर से कंसल्ट कर लेंगे तो बेस्ट रहेगा। मैं ये इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि आप लोगों के लिए डॉक्टर से कंसल्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। सभी के लिए डॉक्टर से कंसल्ट करना बेहद ज़रूरी है। बिना डॉक्टर के परमिशन के मेडिसिन कोई सा भी ना लें। तो अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।